गाइस, ट्राई सिटी में तीन मेजर रोड्स हैं। एक है आपका पटियाला चंडीगढ़ हाईवे, दूसरा है आपका एयरपोर्ट रोड, तीसरा है आपका अंबाला चंडीगढ़ हाईवे। आज का जो प्रोजेक्ट मैं आपको दिखाने वाली हूँ ना, इस प्रोजेक्ट से आपको तीनों ही हाईवेज की बहुत ईजी कनेक्टिविटी मिल जाती है। So guys, welcome to the ANTARES project located in HLP Palm Villas Zirakpur, जहां पे आज मैं आपको बहुत सारी चीजें दिखाने वाली हूँ। मतलब ये प्रोजेक्ट आपको एक पूरा पैकेज प्रोवाइड कर रहा है। यहाँ पे आपको प्लॉट्स भी मिल जाएंगे, फ्लोर्स भी मिल जाएंगे, इंडिपेंडेंट विलास भी मिल जाएंगे। सो गाइज, आप देखिए प्रोजेक्ट की कुछ ग्लिम्प्स, फिर मैं आपको पूरी डिटेल्स प्रोवाइड करती हूँ। So guys, it is a complete 50 acres township जिसमें आपको बहुत सारी अम्यूनिटीज भी मिल जाती हैं, जैसे कि तीन बहुत ही लग्जरियस क्लब हाउस, 22 प्लस पार्क यहाँ पे आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, जो कि आपके काफ़ी बड़े बड़े पार्क्स होंगे, उनमें आपको डिफरेंट अम्यूनिटीज मिल जाएंगी, जैसे आपके वॉकिंग ट्रैक्स, जॉगिंग ट्रैक्स, आपके गजीबोज एक्सेट्रा, बहुत सारी चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी। सो, जैसे कि मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि तीन मेजर हाईवेज के साथ कनेक्टिविटी रहेगा, तो दो हाईवेज जो हैं उनका कनेक्टिविटी की तो आपका ऑलरेडी बना ही हुआ है। थर्ड कनेक्टिविटी जो रहेगी वो आपकी एयरपोर्ट रोड से, वो जो आपको कनेक्टिविटी मिलने वाली है वो आपको इन फ्यूचर कनेक्टिविटी रहेगी, जो प्रोजेक्ट के बीच से बिल्कुल रोड आपका जाने वाला है, जो आगे जाके वीआईपी रोड को कनेक्ट करेगा, तो वो भी आपको एक बहुत ईजी कनेक्टिविटी यहाँ पे मिल जाएगी। मतलब आपको कहीं के लिए भी जाना है प्रोजेक्ट में, नियर बाय प्लेसेस के लिए जाना है या फिर नियर बाय स्टेट्स के लिए जाना है, आप यहाँ से ईजिली हेड कर सकते हैं। सो, यहाँ पे आज जैसे कि मैंने आपको बताया कि प्लॉट्स मिल जाएंगे, तो प्लॉट्स के जो साइजेस रहेंगे आपके वो रहेंगे आपके 100 टू 150 स्क्वायर यार्ड, जिनमें से आप चूज कर सकते हैं कि आपको कौन सा प्लॉट परचेज करना है अपनी नीड के अकॉर्डिंग, अपने बजट के अकॉर्डिंग। सेकंड, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे थ्री बी एच के फ्लोर्स जो आपके एस प्लस थ्री कंसेप्ट के साथ आ जाते हैं, जिसमें जो आपका फ्लैट रहेगा उसका साइज रहेगा आपका 1650 स्क्वायर फीट, जो जिसका सैंपल अपार्टमेंट आज मैं आपको चेकआउट भी कराने वाली हूँ। थर्ड, यहाँ पे आपको इंडिपेंडेंट विलास मिल जाएंगे जो आपकी इन फ्यूचर इन्वेंट्री है। तो तीनों चीज़ें यहाँ पे एक ही प्रोजेक्ट के अंदर आपको मिल जाएंगी, चाहे आपको प्लॉट्स बाय करने हैं, चाहे आपको फ्लैट्स लेने हैं, चाहे आपको विलास लेना है, तो एक ही प्रोजेक्ट के अंदर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इसके अलावा यहाँ पे कमर्शियल्स में भी काफ़ी सारी ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगी। सो गाइज, ये थी बाहर की बातें। अब आइए चलते हैं, मैं आपको सैंपल अपार्टमेंट की तरफ लेके जाती हूँ एंड आपको हमारा आज का थ्री बी एच के दिखाती हूँ। आइए।
सो गाइज, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि थ्री बी एच के अपार्टमेंट है इन 1650 स्क्वायर फीट। ये एस प्लस थ्री के कंसेप्ट के साथ आ जाता है। स्टिल्ट में आपका सारा पार्किंग रहेगा, प्लस आपको स्टिल्ट में एक स्टोर भी प्रोवाइड किया जाएगा। अ, ये जो अपार्टमेंट है आपके, ये आपके विद लिफ्ट आ जाते हैं, लो राइज विद लिफ्ट, काफी अच्छी चीज है। सेंटर में आपका लिफ्ट आ जाएगा, स्टेयरकेस भी प्रोवाइडेड है। एंड यहाँ रहेगा हमारा आज का अपार्टमेंट, जिसका डोर कुछ इस तरीके का रहने वाला है। अपार्टमेंट आपको विद डिजिटल लॉक प्रोवाइड किया जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो, कुछ इस तरीके का अपार्टमेंट हमारा रहने वाला है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले जैसे ही हम यहाँ से एंटर करेंगे, ये आपका मेन डोर था, यहीं पे आपका एक छोटा सा पूजा स्पेस आ जाता है काइंड ऑफ। सो, कुछ इन्होंने यहाँ पे बना भी रखा है, जैसे आप देख सकते हैं, काफी अच्छा स्पेस है। आप भी कुछ इस तरीके का अपने अपार्टमेंट में कर सकते हैं। मतलब एक स्पेस यहाँ पे भी आपको मिल जाता है, जिसको आप अपने तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं। एंड देन आफ्टर यहाँ पे आ जाता है हमारे पास ड्राइंग एरिया एंड हमारा डाइनिंग स्पेस, जो काफी ह्यूज मिल रहा है आपको। इसके पर्टिकुलर साइज की बात करूंगी तो सिक्सटीन इंटू ट्वेंटी इसका साइज रहने वाला है आपके ड्राइंग एंड डाइनिंग एरिया का। वॉल्स आपकी बिल्कुल प्लेन रहेंगी, फ्लोरिंग एज इट इज रहेगी, फॉल सीलिंग आपकी एज इट इज रहेगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी जो फॉल सीलिंग है उसमें थोड़ा सा वुडन वर्क भी है, ये भी आपका एज इट इज रहेगा, विद द परचेज आपको प्रोवाइड किया जाएगा। सो, बात करेंगे अगर यहाँ पे कि आप कितना सिटिंग लगा सकते हैं, तो इजीली यहाँ पे six to seven seater sofa आपका इजीली अकोमोडेट हो सकता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। बीच में आपका टेबल भी आ जाएगा। उसके बाद भी मेरे पास मूव करने के लिए यहाँ पे इनफ स्पेस बच जाता है कि इस साइड मुझे अपनी किचन की साइड जाना, मैं इजीली जा सकती हूँ, रूम्स के लिए वॉकआउट करना है वो मैं इजीली कर सकती हूँ। यहाँ पे आ जाता है हमारा डाइनिंग स्पेस, जहाँ पे फोर सिटिंग डाइनिंग टेबल आप इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं बिल्कुल आपके किचन के साथ। अगर आपकी फैमिली बड़ी है या छोटी है तो उस तरीके से भी आप इसको चेंज कर सकते हैं। सो, ये था हमारा ड्राइंग एंड डाइनिंग एरिया। अब इसी के साथ हम किचन में चलते हैं। सो, ये जो किचन है ये आपको फुली मॉडुलर मिलने वाली है। पहले मैं बता देती हूँ इसमें क्या नहीं रहेगा। रेफ्रिजरेटर योर माइक्रोवेव ओटीजी इसमें नहीं रहेगा। बाकी सारी चीजें आपकी एज इट इज रहने वाली हैं, जैसे कि आपका चिमनी हो गया, हॉब हो गया, आपका गीजर, सारे कैबिनेट्स आप जैसे देख सकते हैं वो सारे आपके एज इट इज रहेंगे। कुछ कैबिनेट्स आपके सिंपल रहने वाले हैं, कुछ आपके ग्लास डोर के साथ आ जाएंगे, जो ब्लैक ग्लास आप यहाँ पे देख सकते हैं। फॉल सीलिंग आपका किचन में भी प्रोवाइडेड है, जो आप ऊपर देख सकते हैं, विद लाइटिंग, बहुत ही ब्यूटीफुल है। लोअर कैबिनेट्स आपके विद सॉफ्ट क्लोजर आ जाएंगे। डिफरेंट साइज के, अ, कैबिनेट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। पेंट्री सेक्शन रहेगा, काफी, अ, स्पेशियस, यहाँ पे नीचे भी स्पेस आ जाएगा। And then coming to this side, यहाँ पे आ जाएगा हमारा डुअल सिंक, जहाँ पे आप ये मूविंग फॉसेट देख सकते हैं। एक स्मॉल फॉसेट भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसको आप अपने प-, अ, प्योरीफाई वगैरह के लिए यूज कर सकते हैं। एंड इसके ऊपर भी यहाँ पे आपके कैबिनेट्स आ जाएंगे, जहाँ पे नीचे आप अपने यूटेंसिल्स वगैरह वॉश करके डायरेक्ट उनको यहाँ पे रख सकते हैं। ऊपर यहाँ पे गीजर आ जाएगा।
इसमें भी आपके लोअर कैबिनेट्स आ जाएंगे जिसमें आपके डस्टबिन वगैरह के लिए स्पेस आ जाएगा। एंड uh, आप यहाँ पे अपने जैसे स्पेस दिया हुआ है, अपना जो भी स्क्रब वगैरह होता है, बर्तन धोने का सामान होता है, वो सारा आप यहाँ पे रख सकते हो। इसके साथ आपका बालकनी कनेक्टेड रहेगा। सो, कुछ इस तरीके का यूटिलिटी एरिया यहाँ पे आपको मिलने वाला है किचन के साथ। बहुत अच्छी हवा चल रही है, बहुत अच्छा नज़ारा रहने वाला है। प्रोजेक्ट ऐसी जगह पे बना हुआ है ना जो आपका है तो सिटी में, बट बहुत ही पीसफुल सी लोकेशन ही आपको मिलने वाली है। तो यहाँ पे टैप्स वगैरह भी प्रोवाइडेड रहेंगे, इनकेस आपका वॉशिंग वगैरह का एक्टिविटी आपने करना है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी जो आपका डोर रहेगा ये आपका विद टफन ग्लास आ जाएगा, जो आपका साउंड प्रूफ, आपका हीट प्रूफ होता है। सो, ये था हमारा kitchen. So now we are all done with our drawing, dining and kitchen. अब चलेंगे हमारे रूम्स की तरफ। तो इस तरफ आ जाएगा हमारा फर्स्ट बेडरूम जो आपके मेन डोर के बिल्कुल यहाँ पे आ जाएगा साथ में। सो, इसके पर्टिकुलर साइज की बात करेंगे तो 11 इंटू ट्वेल्व इसका साइज रहने वाला है, जिसमें आप देख सकते हैं कि आपका इतना बड़ा बेड लगाने के बाद भी आपको इतना स्पेस बच जाता है। आप साइड टेबल्स रख सकते हैं, उसके बाद एक काउच भी ऐड कर सकते हैं वहां पे, जैसे क्योंकि ये सैंपल अपार्टमेंट है तो हम यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऐड करते हैं ताकि आपको स्पेस का आइडिया लग जाए कि आप अपने रूम को कैसे ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें रख सकते हैं एंड आइडियाज़ भी आप ले सकते हैं कि अगर आपको ये जो इंटीरियर है, ये जो डेकोरेशन है, अगर ये पसंद आता है तो आप इस आइडियाज़ को ऑप्ट भी कर सकते हो। तो काफ़ी क्लासिक सा डेकोरेशन है रूम का, आप इसको यूज़ कर सकते हो अपने रूम में अगर आपको ये अच्छा लगा हो। अगेन फ्लोरिंग आपका जो है, फॉल सीलिंग है, वो आपका सारा एज इट इज रहने वाला है। वॉल्स आपकी बिल्कुल प्लेन आ जाएंगी। एंड देन यहाँ पे आ जाएंगे हमारे कबर्ड्स जो आपके ग्लास डोर के साथ रहने वाले हैं। स्पेस देख लीजिए, लेआउट देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्पेशियस कबर्ड्स मिल रहे हैं आपको। इसके साथ भी आपका जो बालकनी है वो अटैच आ जाएगा। सो, ये आपके घर का फ्रंट बालकनी रहेगा जो आपके फर्स्ट बेडरूम के साथ कनेक्टेड है। सेम uh, यहाँ से भी आप बाहर का एरिया पूरा देख सकते हैं, काफ़ी पीसफुल लोकेशन है। uh, अगर मैं स्पेस की बात करूंगी तो काफ़ी uh, अच्छा स्पेस है बालकनी में कि आप एक सिटिंग के लिए स्पेस बना सकते हैं, उतनी जगह आपको मिल रही है। फॉर द सिक्योरिटी पर्पज यहाँ पे आपका रेलिंग का हाइट भी काफ़ी अच्छा प्रोवाइडेड एंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग भी है रेलिंग। अगेन जो आपका ये बालकनी का डोर रहेगा विद टफन ग्लास रहेगा। सेकंड इसमें आपको मैश डोर भी प्रोवाइड किया जा रहा है। एंड देन इसी के साथ यहाँ पे आ जाएगा हमारा वॉशरूम जो कि आपके रूम के साथ कनेक्टेड रहने वाला है with sensor light, automation light रहेगा। फ्लोरिंग आप देख सकते हैं एंटीस्किड रहने वाली है complete. For the light and ventilation काफी बड़ा विंडो लगा हुआ है, एग्जॉस्ट के लिए स्पेस आपको मिल जाएगा। Uh, अगर हाइट की बात करूंगी वो भी काफी अच्छी है वॉशरूम की। वॉल्स की बात करेंगे तो पूरा सीलिंग हाइट तक आपको यहाँ पे टाइलिंग मिलने वाला है। ये आ जाएगा आपका basin, then your seat and ये बाथिंग सेक्शन आ जाएगा। फिटिंग्स की बात करूंगी तो सारी सैनिटरी फिटिंग्स आपकी कॉलर की रहने वाली है। So this was our first bedroom. अब चलते हैं हमारे बाकी दो रूम्स की तरफ।
तो यहाँ आ जाएंगे हमारे बाकी दो रूम, जिसमें जो आपका सेकंड बेडरूम रहेगा उसमें आपको जो वॉशरूम है वो बाहर मिलेगा, जिसको आपके गेस्ट वगैरह भी यूज कर सकते हैं एज अ पाउडर रूम। तो इसका स्पेस भी आप देख सकते हैं, कॉहलर की फिटिंग है, यहाँ पे आपका बेसिन आ जाएगा, देन सीट, ये आपका बैथिंग सेक्शन, मिरर आप यहाँ पे देख सकते हैं। वॉल्स की बात करेंगे तो टाइलिंग प्रोवाइड की जा रही है आपको सीलिंग हाइट तक की, फ्लोरिंग आपकी सारी एंटीस्किड रहने वाली है। And then here comes our second bedroom with enough size, 11 by 12 का साइज रहने वाला है इस रूम का भी आपका। अ, बात करेंगे अगर इसकी भी डेकोरेशन की तो बहुत ही लाइट, बहुत ही सिंपल सोबर सा डेकोरेशन उन्होंने रूम में कर रखा है, क्योंकि ये सैंपल अपार्टमेंट है। आप फर्नीचर से आइडिया लगा सकते हैं कि आप रूम में कितना फर्नीचर रखेंगे, कितना स्पेस आपके पास बच जाएगा। यहाँ पे आ जाएंगे हमारे कबर्ड्स। जो कबर्ड्स रहेंगे उनमें आपको लाइटिंग भी प्रोवाइड की जा रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं। लेआउट काफी अच्छा है। देन इसमें भी आपका जो बालकनी है वो अटैच रहने वाला है। सो ये आ जाएगा बालकनी, आपके दोनों बेडरूम्स के साथ अटैच रहेगा, आपके मास्टर बेडरूम के साथ भी एंड सेकंड बेडरूम के साथ भी। स्पेस कुछ इस तरीके का रहेगा। रेलिंग आप देख सकते हैं यहाँ पे काफी अच्छी हाइट के साथ दी गई है। And for the washing activity यहाँ पे आपको बिल्कुल सेपरेट सा स्पेस मिल जाता है, जहाँ पे आपका टैप्स वगैरह भी प्रोवाइडेड रहेंगे। एंड अगर सामने के टार की बात करेंगे तो दोनों टार जुड़े हुए नहीं हैं, आप देख सकते हैं आपके 9 फीट का डिफरेंस आ जाएगा दोनों टार्स के बीच में। So this was a balcony. इसमें भी आपको दोनों डोर प्रोवाइड किए जा रहे हैं। आपका टफन ग्लास वाला डोर आ जाएगा, देन योर मैश डोर। इसी के साथ सामने यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है for the LED panel. LED panel यहाँ पे आप अपना लगा सकते हैं या सिंपली स्क्रीन भी लगा सकते हैं। काफी बड़ी वॉल है आपके पास। सो एंड यहाँ पे रहेगी आपकी एसी की डक्टिंग बिल्कुल आपके बेड के लेफ्ट वाली वॉल पे। सो, ये था हमारा सेकंड बेडरूम। अब इसी के साथ हम चलेंगे हमारे थर्ड बेडरूम में। So this is basically your master bedroom. तो ये बाकी रूम्स के मुकाबले आपका थोड़ा सा बड़ा रूम आ जाएगा, जिसके अगर पर्टिकुलर साइज की बात करूंगी तो ट्वेल्व इंटू थर्टीन इसका साइज रहने वाला है। इसमें भी आपका सेंटर में बेड आ जाएगा, साइड टेबल्स हैं, वहाँ आपके कबर्ड्स रहेंगे, सामने वाली वॉल पे आपका एलईडी पैनल आ जाएगा जो आप बना सकते हैं, यहाँ पे स्क्रीन भी लगा सकते हैं डायरेक्ट, आपकी मर्जी है। बालकनी मैंने दिखाई, इसके साथ भी आपकी कनेक्टेड थी। इस साइड हमारा वॉशरूम आ जाएगा। सो uh, वॉशरूम का साइज आपका काफ़ी अच्छा है, कॉर्नर की फिटिंग्स रहने वाली हैं। जो आपकी सीट आ जाएगी वो आपके बीडीए फिटिंग के साथ आ जाती है, जो आपकी हॉस्पिटल्स वगैरह में यूज होती है। तो अगर आपके घर में बुजुर्ग वगैरह हैं तो उनके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है ये। वॉल uh, पे अगर आप देखेंगे तो प्रॉपर आपको टाइलिंग मिल जाएगी with glossy look, ceiling height तक की टाइल्स आपको मिल जाएंगी। यहाँ पे बेसिन आ जाएगा विद मिरर, नीचे आपका वैनिटी आप देख सकते हैं यहाँ पे। एग्जॉस्ट के लिए प्रॉपर स्पेस आ जाएगा, for the light and ventilation window भी प्रोवाइडेड रहेगा। आफ्टर वॉशरूम अब यहाँ पे आ जाएंगे हमारे कबर्ड्स।
बहुत बड़ा कबर्ड मिल रहा है आपको, पूरा वॉल की जितना कबर्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं। अंदर लेआउट देखिए, स्पेस देख लीजिए, आपका सारा स्टफ इजीली आ जाएगा। बहुत सारा स्पेस आपको मिल रहा है यहाँ पे। इस साइड भी आप देख सकते हैं सेम लेआउट रहेगा, सेम आपका स्पेस है। बीच में भी देख सकते हैं आप कैबिनेट्स आ जाएंगे आपके काफी। So this was our cupboards. Fall ceiling यहाँ पे भी आपकी सेम रहने वाली है, फ्लोरिंग भी आपकी सेम रहेगी। So this was our third bedroom. इसी के साथ मैं आपको ये भी बताना चाहूंगी कि गाइज यहाँ पे जो रूफ राइट्स रहेंगे वो आपके थर्ड फ्लोर वाले को मिलेंगे, जिसमें आपको गजीबो मिल जाएगा रूफ टॉप पे, आपका ग्रीन स्पेस रहेगा एंड आपको बारबेक्यू स्पेस भी प्रॉपर बना के देंगे। 70% राइट्स थर्ड फ्लोर के पास होंगे आपके रूफ के, तो आप वो भी इंजॉय कर सकते हो। अगर आपको खुले खुले में रहना पसंद है, खुले हवा में बैठना पसंद है, तो आप थर्ड फ्लोर भी चूज कर सकते हैं। तो ये था हमारा आज का प्रोजेक्ट जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिल रही हैं। प्लॉट्स मिल जाएंगे आपको 100 से 150 गज तक के, यहाँ पे फ्लोर मिल जाएंगे आपको एस प्लस थ्री कंसेप्ट के साथ। सोलह सौ पचास स्क्वायर फीट का अपार्टमेंट रहेगा जो आपको सेमी फर्निश प्रोवाइड किया जा रहा है, जिसमें आपका फॉल सीलिंग घर का एज it is रहेगा, पूजा स्पेस आपको बना के दे रहे हैं। साथ में आपका जो किचन है उसमें आपका चिमनी, हॉब, आरओ वगैरह आपके विद द परचेज प्रोवाइड किए जाएंगे। एंड अगर बात करूंगी घर के स्पेस की तो वो भी आपको काफ़ी अच्छा मिल रहा है, जिसको आप अपने तरीके से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, कैसे भी सेट कर सकते हैं। सो ये थी हमारी आज की वीडियो। आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। uh, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी और सुंदर से घर के साथ, किसी और अच्छे से प्रोजेक्ट के साथ, कोई अच्छी सी डील आपके लिए लेकर आऊंगी। Till then tata, bye bye, take care.